नमस्कार। दूरदर्शन के खास मुलाकात कार्यक्रम में आपका स्वागत है। आज इस कार्यक्रम में हमारे साथ उपस्थित हैं UTTARAKHAND की ऐसी शख्सियत जिनका पूरा जीवन एक किताब की तरह है और मुझे लगता है खासकर युवाओं को ये किताब ज़रूर पढ़नी चाहिए। हमारे साथ आज स्टूडियो में मौजूद हैं रिटायर्ड आईएएस चंद्र सिंह जी। चंद्र सिंह जी का पूरा जीवन जो है विषम भौगोलिक परिस्थितियों, आर्थिक परिस्थितियों से जूझते हुए उन्होंने एक मुकाम हासिल किया और आज वो आज भी जो है 18 साल रिटायरमेंट के बाद 78 साल की उम्र में वो सामाजिक जीवन में पूरी तरह से सक्रिय हैं। तो आइए मुलाकात करते हैं चंद्र सिंह जी से। नमस्कार चंद्र सिंह जी, हम चाहेंगे कि आप अपने बाल्यकाल के जीवन से कुछ शुरुआत करते हुए हमारे दर्शकों को बताएं कि किस तरह से आपकी शुरुआत हुई।
जनवरी 1943 में मेरा जन्म ग्राम गजोली, पट्टी बाड़ाट, तहसील राजगढ़ी, टिहरी गढ़वाल में हुआ।
जी।
फिर मेरा परिवार शिफ्ट कर गया बंकोली में, और बंकोली में प्राइमरी स्कूल राजा के ज़माने से था, पर वहाँ अध्यापक नहीं थे, इसलिए मैं अपने गायों के साथ छानी में रहता था।
जी।
बाद में मेरे बड़े भाई ने हमारे गांव के सुंदर सिंह नेगी, जिन्होंने कक्षा आठ पास किया तो घर में आए थे, तो उनसे रिक्वेस्ट किया कि आप बच्चों को पढ़ाना शुरू कर दे।
जी।
तो श्री सुंदर सिंह नेगी ने हम कुछ लड़कों को इकट्ठा करके पढ़ाया और एक साल में मैंने कक्षा एक से लेकर पाँच तक किया और मुझे प्राइवेट कक्षा पाँच की परीक्षा दिलाई गई।
जी।
और उन्नीस सौ चौवन में मैंने राजकीय हायर सेकेंडरी स्कूल उत्तरकाशी में कक्षा छः में प्रवेश लिया।
उस ज़माने में शायद उत्तरकाशी में हाई स्कूल एक ही हाई स्कूल होता था।
एक ही हाई स्कूल था, इंटरमीडिएट नहीं था।
जी।
फिफ्टी नाइन में मैंने हाई स्कूल किया और जब मैंने हाई स्कूल किया तो मैं फिर अपनी छानी में था।
जी। अच्छा।
जुलाई के महीने में था। जब छानी से मैं घर आया तो श्री सुंदरलाल बहुगुणा जी हमारे घर आए थे, तो उन्होंने मेरे पिता से कहा कि तुम्हारे सात लड़के हैं, एक लड़के को हमको दान दे दीजिए।
जी। जी। जी।
तो उन्होंने कहा ये सिक्का आप ले जाइए। उन्होंने मुझसे कहा कि तो इंटरमीडिएट पढ़ना चाहिए, मैंने कहा, तो उन्होंने कहा टिहरी आ जाना। फिर मैं टिहरी चला गया नाइनटीन फिफ्टी नाइन में और वहाँ पर सुंदरलाल जी द्वारा संचालित ठक्कर बाबा छात्रावास में मैंने प्रवेश लिया और वहीं से मैंने इंटरमीडिएट सिक्सटी वन में किया।
जी। जी। पीआईसी प्रताप
पर,
प्रताप इंटर कॉलेज होता था उस समय।
प्रताप इंटर कॉलेज से, जो सरकारी था।
जी।
फिर सिक्सटी वन में मैं सोचा मैं बीए करने के लिए देहरादून चला जाऊँ।
जी।
जब मैं ऋषिकेश आया तो बस स्टैंड पर गढ़वाल टी जो बस स्टैंड था वहाँ पर मुझे फिर सुंदर बहुगुणा जी मिल गए। उन्होंने कहा कहाँ जा रहे हो? तो मैंने कहा कि मैं तो बीए करने के लिए देहरादून जा रहा हूँ। तो उनका नहीं आप देहरादून नहीं जाएंगे, आप इलाहाबाद जाएंगे।
इलाहाबाद।
उन्होंने तांगा में बैठा करके मुझे स्टेशन ले गए।
हाँ जी।
और मैंने उनसे कहा कि मेरे पास तो सौ रुपया है। तो उन्होंने वहाँ इंदर सिंह, सरदार इंदर सिंह जी मिले जो प्रभावशाली हुए, उनसे कहा कि तुम्हारी जेब में कुछ पैसा है? तो उन्होंने कहा मेरे पास तो पैसा था, मैंने मेरे या रिश्तेदार कहीं जा रहा है, फिर भी चालीस रुपया उन्होंने दे दिया।
जी।
तो चालीस रुपये की मुझसे रसीद लिखाई गई और फिर एक सौ चालीस रुपये से मैं इलाहाबाद चला गया।
जी।
फिर इलाहाबाद में मैं हॉल एंड हॉल में मैं मेरा दाखिला होगा।
जी।
वहाँ के होते वार्डन ई एल चौपिन जो पौड़ी गढ़वाल के रहने वाले थे। तो मैंने वहीं बीए किया, सिक्सटी थ्री मैंने बीए किया और सिक्सटी फाइव में मैंने एमए किया।
जी।
और वहाँ पर मेरे लोकल गार्जियन थे प्रोफेसर जसवंत सिंह नेगी जो एंशिएंट इंडियन हिस्ट्री के प्रोफेसर थे।
जी।
और फिर मैं कमीशन से सिलेक्शन हुआ सहायक विकास अधिकारी उद्योग के लिए प्रथम, और तब मैं उस समय चला गया नौगांव में हमारा ट्रेनिंग सेंटर था उद्योग विभाग का, टेलरिंग, कारपेंट्री और वीविंग का।
जी। जी।
तो वहाँ मैं करीब साल भर रहा। एम एम मल्होत्रा साहब उस समय डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट थे जो सिक्सटी वन बैच के टॉपर थे।
जी।
वो मेरे निरीक्षण के लिए आए तो उन्होंने मेरा कार्यक्रम देखा तो उन्होंने कहा तुमको तो फिर दोबारा कोचिंग करनी चाहिए और अपना I S P C की तैयारी करनी चाहिए। फिर मैं इलाहाबाद चला गया एक साल की छुट्टी लेकर के।
जी।
वहाँ कोचिंग किया तो कोचिंग के दौरान फिर मेरा सिलेक्शन जिला समाज अधिकारी के लिए हो गया और मेरी पोस्टिंग बलिया में हो गई। कुछ दिन बलिया रहा, वहाँ से मैं अल्मोड़ा चला गया।
जी।
अल्मोड़ा जैसे पहुँचा तो मेरा पी सी एस में सिलेक्शन हो गया।
जी।
पता चला कि पी सी एस में एक पोस्ट, उस एक पोस्ट का अगेंस्ट मेरा सिलेक्शन हो गया।
जी।
फिर मेरी पोस्टिंग जो है डिप्टी कलेक्टर पद पर बिजनौर रहा। बिजनौर में मैं ट्रेनिंग में रहा और इस ट्रेनिंग के द्वारा मैं एस डी एम नजीबाबाद, धामपुर और बिजनौर रहा। वहाँ मैंने प्रारंभिक कार्य किया।
जी।
फॉरेस्ट सेटलमेंट का काम भी किया मैंने और जो सड़क हरिद्वार से और नजीबाद के जाए उसका सर्वेक्षण भी कराया।
जी।
फिर वहाँ से
यहाँ पर आपको थोड़ा सा रोकना चाहूँगा। आप उन विषम परिस्थितियों में निकल कर आए जब स्कूल नहीं थे और उत्तरकाशी में मात्र एक हाई स्कूल होता था और इंटर के लिए टिहरी आना पड़ता था पढ़ने के लिए, तो वो क्या दौर था उस समय, मतलब कैसा रहा होगा वो दौर जब आप लोग पढ़ना चाहते थे, आपकी तरह और भी दूसरे बच्चे पढ़ना चाहते थे लेकिन वो पढ़ नहीं पाते थे। तो बचपन में कौन ऐसे लोग थे, कुछ ऐसे भी लोग आए होंगे जीवन में जिन्होंने आपको पढ़ने के लिए प्रेरित किया,
और मेरे पीछे मेरे प्रेरणा का स्रोत मुख्यतः मेरे माँ और पिताजी थे।
उनका भी जी।
और फिर मेरे भाई को जो टेहरी नरेश ने बताया कि उन्नीस सौ बयालीस के आसपास उन्होंने प्राइमरी पास किया था टेहरी से, उन्हें आगे पढ़ने की अनुमति नहीं दी गई।
टिहरी से। अच्छा।
तो उनके मन में ये बात थी कि पढ़ना चाहिए।
जी।
तो मेरे बड़े भाई श्री अमरदास इस दुनिया में नहीं है, तो उन्होंने ही मेरे पीछे सारा अपना जीवन लगा दिया। और हमारा उत्तरकाशी की संस्कृति रीति रिवाज ऐसा था कि वहाँ आपस में लोग उस ज़माने में बहुत मिलजुल कर रहते थे।
बिल्कुल।
वहाँ पर जाति भेद भी बहुत कम था उस टाइम पर।
जी।
और फिर हम लोग जो टिहरी आए तो पूरा ग्रुप था उत्तरकाशी का। तो उत्तरकाशी के ग्रुप लोगों में अलावा तो साथी बने रहे। परंतु मेरी बड़ी बहनें, मेरे जिया जी उस समय पढ़ते थे, तो मेरी बड़ी बहनें भी शर्त लगा दी थी कि तुम पढ़ते रहोगे, वो नाइन्थ में तो मैं सिक्स में था कि मेरा भाई भी तुम्हारे साथ पढ़ेगा।
जी।
तो अगर मेरी बहनें ज़ोर नहीं लगाती शायद मैं कक्षा छः में एडमिशन नहीं हो पाता। तो कुल मिला करके हमारे गांव के जो, जब मैं इलाहाबाद पढ़ता था, चिट्ठी आ जाती थी पैसे के लिए, तो पैसा नहीं होता था।
हम्म।
तो गांव वाले आपस में चंदा करते थे, किसी के पास सौ रुपया, तो किसी के पास पाँच रुपया, किसी के पास एक रुपया, किसी का अठन्नी चवन्नी, इस प्रकार के बना बना कर बड़े मुश्किल से सौ रुपया करके।
अच्छा।
और अच्छी बात ये थी कि हमारे घर में ही विलेज पोस्ट मास्टर हमारे भाई थे, तो पैसा मेरे पास आता था।
अच्छा। हाँ जी।
सरकार ने मुझे स्कॉलरशिप दिया शेड्यूल कास्ट होने के नाते।
जी।
और जो बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट के लड़के थे उत्तरकाशी, चमोली, पिथौरागढ़ के, उनको बॉर्डर स्कॉलरशिप, तो दो दो स्कॉलरशिप मिलती थी, तो उससे मुझे मेरा खर्चा चल गया।
दो इसको बिल्कुल।
और विद्यार्थी जीवन जो मेरा विश्वविद्यालय इलाहाबाद का था, वो ठीक ठाक रहा।
जी। जी। तो सर आप अपने कुछ प्रशासनिक अनुभवों के बारे में प्रकाश डालिए, उस दौर में कैसा था, और मैं चाहूँगा कि वर्तमान परिप्रेक्ष्य में भी आप जो है बताएं कि आज के प्रशासनिक कार्यों में किस तरह से जो है अधिकारियों की भूमिका निकल कर सामने आती है। उस समय के जो अधिकारी होते थे उनको आज भी लोग याद करते हैं। थोड़ा आपने प्रशासनिक जीवन के बारे में प्रकाश डालिए।
बिजनौर में जब मैं सबसे पहले मेरी चुनाव ड्यूटी लगी तो लाइन लगी थी, तो कुछ स्थानीय लोग लड़के आए थे और वहाँ मुस्लिम औरतें थे जो बुरके में थी, उससे उन्होंने कहा कि तुम्हारा वोट पड़ चुका, तुम चले जाओ।
जी। हाँ जी। अच्छा।
तो मेरे साथ एक डिप्टी एसपी था चंद्रा और मैं, तो चंद्रा ने कहा लड़के कि भाई उनकी तो वोट पड़ी नहीं, तुम कैसे कह रहे हो उसको?
जी जी।
तो उसने थप्पड़ मार दिया एक लड़के को और जाकर भाग के गया गांव में, और बहुत सारे लोगों को जाट सम, जाट बिरादरी के लोग थे ज़्यादातर, वो आ गए, उन्होंने हमें घेर लिया।
अच्छा। हाँ जी।
तो किसी तरह से फिर मैंने पहले मौका था सिचुएशन टैकल किया, और मिस्टर चन्ना हमारे डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट थे, उनको मैंने बताया कि ऐसा ऐसा हुआ। तो और उस ज़माने में जब शुरू शुरू में ट्रेनिंग ली थी, कमल पांडे जो आई का टॉपर थे सिक्सटी फोर बैच के मिस्टर एस टी बागला, कमल पांडे बाद में कैबिनेट सेक्रेटरी भारत सरकार में हुए।
हाँ जी। जी।
तो तंबू में हम लोग जाया करते थे और तंबू में गाँव में रहते थे और पड़ताल करते थे। पड़ताल का मतलब ही हुआ कि हम रबी, खरीफ और जायद और ख़ासकर जो रबी की पड़ताल होती थी उसमें प्लॉट प्लॉट जाते थे और उसमें देखते थे कि क्या फसल बोई है, जिन्स, उर्दू में जिन्स क्या थी, सिंचाई का साधन क्या था।
जी।
वहाँ पर यानी मौके पर खेत की एक किस्म से जैसे फोटो करना था, उसका उल्लेख जो होता था वो खसरे में होता था।
हाँ जी।
खसरा ये बताता है कि ज़मीन पर क्या है डिटेल्स, और ज़मीन का खातेदार कौन है वो खतौनी बताते थे। तो खसरा खतौनी और तो इसके बारे में हम लोगों को फील्ड में जा कर के काम करते थे। यही प्रक्रिया जब मैं एस डी एम सहारनपुर बना, एस डी एम नकुड़ देवबंद, तो वहाँ भी ऐसा रहा।
जी।
फिर एस डी एम रुड़की रहा।
जी।
ये बात है चौहत्तर पचहत्तर छिहत्तर की।
जी।
तो उस टाइम पर आदरणीय इंदिरा गांधी जी प्रधानमंत्री थी, तो उनके कार्यकाल में जो कार्यक्रम चला बीस सूत्रीय कार्यक्रम, उसमें हमने जो सीलिंग थी रूरल सीलिंग, यानी किसी व्यक्ति के पास 18 एकड़ से ज़मीन ज़्यादा थी और वो सिंचित ज़मीन होती थी, औसत परिवार पति पत्नी और नाबालिग बच्चे माने जाते थे, उनके लिए 18 एकड़ ज़मीन छोड़ी जाती।
जी। जी।
शेष ज़मीन जो है अगर असिंचित है तो अठारह अड़तालीस एकड़ तक बाकी ले ली जाती थी।
जी।
तो ऐसे हजारों एकड़ ज़मीन जो है तहसील रुड़की मैंने निकाली, भूमिहीनों को बांटा।
हम्म हम्म। जी।
कई बार मेरे पर हमले भी हुए, प्रहार भी हुए, पत्थर भी पड़े, परंतु इस कार्यक्रम को मैंने चलाया। तो इसकी जानकारी जब आदरणीय एच एन बहुगुणा जी जो मुख्यमंत्री थे उनको हुई, और मेरी शिकायत विधानसभा में हुई कि वो बहुत ज़्यादा क्रूर व्यक्ति ऐसा ऐसा कर रहे हैं, तो उन्होंने चौधरी चरण सिंह जी वो लीडर ऑपोजिशन तो उनको कहा कि मैं खुद जांच करने जाऊंगा।
हाँ जी। अच्छा। जी। हाँ जी।
तो आदरणीय बहुगुणा जी खुद जांच करने आए और उन्होंने पाया करीब करीब बीस हज़ार की जनता थी, उनके सामने पूछा कि कैसे काम करते हैं, तो सब लोगों ने क्रॉस सेक्शन ने बताया कि काम अच्छा कर रहे हैं, भूमि को बांट रहे हैं। तो उनका शिकायत क्यों हुई? तो उनका शिकायत इसलिए क्योंकि भूमि चोर लोगों ने अपनी भूमि को बचाने का प्रयास किया, फर्जी बाग लगा दिया।
हाँ। हाँ हाँ। हाँ जी।
तो बहुगुणा जी ने कहा कि जब तक इसका प्रमोशन है तब तक ये एस डी एम बने रहेंगे, और अपने हाथ से उन्होंने प्रशस्ति पत्र मुझे दिया जो आज भी मेरे पास है।
हाँ जी।
तो बहुगुणा जी ने उत्तर प्रदेश के लिए मुझे बेस्ट एस डी एम घोषित कर दिया था।
बहुत सुंदर। जी।
फिर वहाँ से मेरा ट्रांसफ़र प्रमोशन पर मैं चला गया लखनऊ, और वहाँ अल्मोड़ा मैग्नेसाइट में वहाँ पर फैक्ट्री थी और उसका मैं डिप्टी जनरल मैनेजर रहा।
जी। जी।
और उसका मैनेजर गुप्ता जी थे।
जी।
तो लखनऊ में चला गया असिस्टेंट कमिश्नर शिकायत कंप्लेंट्स पूर्व उत्तर प्रदेश का। तो सील टैक्स मेरा। फिर मैं वहाँ से फिर दोबारा डिप्टी कमिश्नर अनुसूचित जाति आ, आ, का हो उत्तर प्रदेश के लिए। तो उस जमाने में मैंने काशी चक्राता का दौरा किया।
जी। सर, आप उत्तर प्रदेश के समय में चार चार जिलों के मुखिया रहे हैं, जिलाधिकारी पद पर आप रहे हैं, जिसमें
जी जी।
मथुरा और बस्ती के अलावा चमोली, उधम सिंह नगर दो UTTARAKHAND के अब ज़िले हैं।
और उधम सिंह नगर। जी जी।
तो कैसा रहा उस दौर में, क्या अनुभव रहे आपके, उसके बारे में थोड़ा सा हमारे दर्शकों को बताएँ।
मैं पौड़ी संयुक्त विकास आयोग चार साल रहा और वैसे मेरा पर मैं तो पी में आ गया था सिक्सटी सेवन में और आयुष में मेरा प्रमोशन हुआ एटी फाइव में।
हाँ जी। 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 जी।
तब मैं पौड़ी में था तो पौड़ी से मायावती जी उस समय मुख्यमंत्री थी, मुझे डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट बस्ती बनाया गया।
जी। जी।
तो बस्ती का अनुभव बहुत अच्छा रहा।
जी।
वहाँ पर जितना मैं काम कर सकता तो मैंने सबसे पहले वहाँ जाते मैंने किया कि लोगों से कहा कि लोग अपनी शिकायतें लिख कर न दें, मौखिक बताएँ।
हाँ जी। हम्म हम्म। हम्म।
तो लोग मुझे मौखिक बताते थे और मैं उनको पर्ची दे देता अपना नाम और टेलीफोन नंबर।
हाँ जी।
जैसे किसी का राजस्व का मामला है, पुलिस का मामला है, किसी विभाग का हो तो मैं जाता उसके विभाग के उसका अधिकारी के पास जाओ, मेरा नाम और टेलीफोन, तुम्हारा काम अगर नहीं होता है तो रात को ग्यारह बजे मुझे फ़ोन करो और तब इसका तो पूरे ज़िले में जो है आ, लोगों को किस प्रकार से न्याय किया जाता था वो भी मैंने उसी तरह से काम किया जैसे मैं एस डब्ल्यू रुड़की था बीस सूत्री कार्यक्रम का तो वहाँ का भी अनुभव अच्छा रहा और वहाँ के लोगों ने मेरे साथ बहुत अच्छा सहयोग किया।
जी। जी। हाँ। बिल्कुल। हाँ जी। जी।
और बस्ती का अनुभव मेरा मुकदमे बहुत थे वहाँ पर आ, तो सब सब काम किया।
हाँ जी। जी।
पर बस्ती में मैंने एक उल्लेखनीय काम ये किया कि जिन जिन गांव में कुष्ठ रोगी थे उनकी पहचान की और उन लोगों को जितनी मदद उनका इलाज होता था इसके बारे में मैंने बस्ती जिले के रहने वाले थे श्री माता प्रसाद जी जो बाद में मुख्य सचिव उत्तर प्रदेश है और फिर वो आ, यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन के चेयरमैन रहे, अब तो दुनिया में नहीं है।
हाँ जी। हाँ जी। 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 हाँ जी।
उनका सहयोग बहुत अच्छा रहा।
जी।
और बस्ती से मैं फिर हरिद्वार आ गया था, उपाध्यक्ष हरिद्वार डेवलपमेंट अथॉरिटी।
हाँ जी। जी।
वहाँ से मैं डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट मथुरा चला गया।
जी।
और मथुरा का अनुभव भी काफ़ी कड़वा रहा। फिर मुझे वहाँ से ट्रांसफ़र कर दिया गया तो फिर मैं डीएम चमोली रहा।
हाँ जी। जी।
डीएम चमोली में करीब तीन साल रहा।
जी।
वहाँ का सब सुखद अनुभव रहा।
बिल्कुल।
खास करके जब तीर्थ यात्रा चलती है उस टाइम पर घटना दुर्घटना अक्सर हो जाती है।
हाँ जी। हाँ जी।
इसी दौरान जो UTTARAKHAND आंदोलन चला, इस आंदोलन को मैंने देखा, गैर शहर में इसका गतिविधियाँ बहुत होती थी, पर मैंने सुनिश्चित किया और जिलों में लाठीचार्ज हुआ, फायरिंग हुई, पर मैंने कोई ऐसा काम नहीं किया अपनी तरह से।
हाँ। जी। हाँ जी। हाँ जी।
वहाँ बहुत अच्छा रहा।
सर हमारे पास बहुत ज़्यादा समय नहीं है, इसलिए हम बहुत संक्षिप्त में एक आखिरी क्वेश्चन मैं आपसे करना चाहूँगा। वर्तमान परिप्रेक्ष्य में UTTARAKHAND में पलायन को लेकर बहुत मंचों पे बात हो रही है, तमाम गोष्ठियाँ हो रही हैं, तो हम देखते हैं कि अधिकारी लोग जो है रिटायरमेंट के बाद कभी अपने गांव नहीं लौटते हैं, बहुत कम लोग ऐसे होते हैं जो अपने गांव की तरफ देखते हैं। तो इस बारे में आप कुछ कहना चाहेंगे?
मैं चाहूँगा कि जितने भी अधिकारी रिटायर होते हैं, ये कंपलसरी हो जाना चाहिए कि जहाँ का वो रहने वाला है उस गांव में वो रहे, चाहे लगातार न रहे, उसका सर्वेक्षण करे।
जी।
क्योंकि गवर्नमेंट के पास इतनी जानकारियाँ नहीं होती तो इनका अनुभव का फ़ायदा होना चाहिए।
जी। जी।
जहाँ तक पलायन का सवाल है तो पलायन करके तो मजबूरी है कि जैसे अब हम आयुष अफसर हैं, हम बॉम्बे चले गए तो हमारे रहेंगे।
हाँ जी।
परंतु दुखद की बात यह है कि आजकल लगभग पूरे UTTARAKHAND में लोगों ने खेती बाड़ी का काम बंद कर दिया। जो गांव में भी रह रहे हैं उन्होंने खेत बंजर कर रखे हैं।
बंद कर दिया।
इस पर चिंता करनी चाहिए।
जी।
एक दिन ऐसा आएगा जब पंजाब, हरियाणा से हमें राशन मिलना एफ सी आई नहीं खरीद पाएगी, तो उस समय जीवित कैसे रहेंगे। तो हमारे पास जिला उधम सिंह नगर एक ऐसा जिला है जो पूरे UTTARAKHAND को खिला सकता है।
हाँ जी।
इसलिए UTTARAKHAND मेरा अनुरोध है कि उधम सिंह नगर की जो ज़मीन है वो गैर कृषि के लिए बिल्कुल नहीं दी जानी चाहिए।
जी।
अगर गैर कृषि के लिए चाहे उद्योग हो, वो अकेला जिला जो हमको पाल सकता है।
हाँ जी। जी।
और जिन लोगों ने गांव में खेती करना बंद कर दिया, यदि वो तीन साल तक नहीं जोते बोते तो ज़मीन सरकार में निहित हो जानी चाहिए। कानून में ऐसा संशोधन हो जाना चाहिए।
मुझे उम्मीद है कि जो भी हमारी बातचीत हुई है, सार्थक बातचीत हुई है, हमारे दर्शक इसका ज़रूर लाभ उठाएंगे और हम आगे भी आपको जो है किसी विशेष मौके पर सर से फिर मुलाकात करवाएंगे। तब तक के लिए नमस्कार।
नमस्कार।